हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। मैं शिवम कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanXp में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे इसमें और लोग जुड़ जाएं। तो फ्रेंड्स, ये क्लास पर डे 12 बजे होती है और कंप्यूटर क्लास 8 बजे। इसके PDF के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या आप टेलीग्राम ऐप पे जॉब एक्सपी सर्च करके हमारे ग्रुप से जुड़ के सारे PDF ले सकते हैं। सारे PDF फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, तो प्लीज़ आप लोग टेलीग्राम भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए जिसमें आपका रिवीजन अच्छा हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिए। शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो बस लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया। तो दोस्तों, बताना है आपको कि भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। तो ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि तिहत्तरवें, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। भारतीय संविधान के संशोधन तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। एक क्वेश्चन और पूछ लेता है कि नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा कब दिया गया था। ठीक है, किसको? नगर पालिकाओं को। तो ये दिया गया था चौहत्तरवें में, ठीक है, सेवेंटी फोर्थ में। तिहत्तरवें में पंचायती राज को और चौहत्तरवें में नगर पालिका को। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है कि तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन का संबंध किससे है। तो अभी हम लोगों ने इसको डिस्कस किया हुआ है कि तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन में किसको दर्जा दिया गया था, संवैधानिक दर्जा दिया गया था। तो ये दिया गया था पंचायती राज को। ठीक है, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, पंचायती राज। और नगर पालिका को, चलिए इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, नगर पालिका को, ठीक है, नगर पालिका को जो है दिया गया था चौहत्तरवें संशोधन में। ठीक है, चौहत्तरवें में। PDF में आपको मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन कीजिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है कि, है कि किस संवैधानिक संशोधन ने पंचायती राज संस्था को स्थापित किया था। तो ये भी क्वेश्चन सेम ही है, बस इसको क्वेश्चन को घुमा के पूछ दिया गया है कि किस संवैधानिक संशोधन ने पंचायती राज संस्था को स्थापित किया था। तो ये किया था तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम में। ठीक है, option number C is the right answer. ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा कि भारतीय संविधान के किस संशोधन ने नगरीय स्थानीय सरकारों को संवैधानिक दर्जा प्राप्त किया। नगरीय स्थानीय सरकार यानी कि नगर पालिका, ठीक है, इसको हमने अभी डिस्कस किया हुआ है। और अब बताना है आपको, आपको कि किसमें जो है इस किस संशोधन में इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया था। मैं दो बार इसको डिस्कस कर चुका हूँ फ्रेंड्स आपके लिए कि ये जो है इसको कब दिया गया था, किस संशोधन में, चौहत्तरवें संशोधन में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चौहत्तरवां संविधान संशोधन। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि नगर पालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? अच्छा क्वेश्चन है कि नगर पालिका में महिलाओं के लिए, ठीक है, लेडीज़ की बात हुई है, तो महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित होती हैं? एक बट्टे पाँच, एक बट्टे सात, एक बट्टे तीन या एक बट्टे चार, यानी कि एक चौथाई या एक तिहाई, ऐसा है, ठीक है। तो बताइए कि नगर पालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित होती हैं? तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि एक तिहाई, ठीक है, option number C is the right answer. देखिए नगर पालिका में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित होती हैं, ठीक है, और ये किस संविधान संशोधन के अधिनियम है? तो अगर नगर पालिका की बात हुई तो चौहत्तरवें संशोधन अधिनियम के, ठीक, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, शायद पूछ लें। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लग रही है तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो आपका अगला प्रश्न है कि नगर प्रशासक का कौन सा प्रकार छोटे शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करता है? तो अच्छा क्वेश्चन है कि नगर प्रशासन का कौन सा ऐसा प्रकार होता है जो कि छोटे शहरी क्षेत्रों को नियंत्रण करता है? ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि अब आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि नगर पालिका परिषद, ये जो नगर पालिका परिषद होती है यही तो छोटे शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करती है, है ना। ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि अभिव्यक्ति, ठीक है, अभिव्यक्ति जो है जो है ग्राम सभा, ये जो अभिव्यक्ति है ग्राम सभा वर्ड, तो ये सही रूप से किसको निरूपित करती है? कि तो ये सही रूप से किसको निरूपित करती है? तो ये जो है आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि जो ग्राम सभा है ये सही रूप से किसे निरू-, जो है निरूपित करती है। तो फ्रेंड्स आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं और अब बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि पंचायत के लिए निर्वाचक मंडल को, जो ग्राम सभा है ये सही रूप से सटीक इसका आंसर क्या बैठता है, पंचायत के लिए निर्वाचक मंडल को। ठीक है दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और ये भी किस संशोधन अधिनियम के तहत है, तहत है तो ये है तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत। भाग है आपका, यानी कि अनुच्छेद आपका किस अनुच्छेद के अंतर्गत अगर पूछ ले तो ये है 243 बी। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो PDF में आपको मिल ही जाएगा। चलिए आपका अगला प्रश्न है।
तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने पंचायतों को संवैधानिक मान्यता प्राप्त करने के लिए डैश को सम्मिलित किया था। देखिए अभी क्या डिस्कस किया गया था कि संवैधानिक संशोधन, सॉरी ऐसा कौन सा संविधान संशोधन था जिसने कि जो है पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया था। तो वो था तिहत्तरवां संविधान संशोधन, जो कि क्वेश्चन में ही दिया गया हुआ है। तो इसमें से कौन सा भाग था, अब बताना आपको भाग कौन सा था, बताइए आप लोग। तो फ्रेंड्स ये था भाग नौ, ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चुना है यानी कि भाग नौ, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका भाग नौ था। कौन सा? नौ। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद निर्देश के अंतर्गत शुरू की गई थी? तो भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के किस अनुच्छेद निर्देश के अंतर्गत शुरू की गई थी? बत्तीस, चालीस, पैंतालीस या इक्यावन? तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि चालीस, जो भारत में पंचायती राज प्रणाली है ये संविधान के अनुच्छेद चालीस के अंतर्गत शुरू की गई थी। ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो फ्रेंड बताइए कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता है? कुछ अनुच्छेद हैं ये, और बताइए। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि अनुच्छेद चालीस, जो अनुच्छेद चालीस है ये जो है राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, SSC वालों को भी शेयर कर दीजिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अनुच्छेद चालीस। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि त्रिस्तरीय सॉरी त्रिस्तरीय पंचायती राज तंत्र में शामिल है। तो त्रिस्तरीय पंचायती राज तंत्र में क्या शामिल है, ये कुछ ऑप्शंस हैं आपके, और बताइए कि अब आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि त्रिस्तरीय पंचायती राज तंत्र में क्या शामिल है। तो फ्रेंड देखिए इसमें शामिल होता है ग्राम पंचायत, ब्लॉक और जिला परिषद। ठीक है, ये जो है त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली में शामिल होता है क्या, ग्राम पंचायत, ब्लॉक और जिला परिषद। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि पंचायती राज व्यवस्था शासन के कितने स्तरों में विभाजित है? जो पंचायती राज व्यवस्था है ये शासन के कितने जो है स्तरों में विभाजित है? ऑप्शंस हैं एक, दो, तीन या चार।
तो फ्रेंड देखिए, ये जो पंचायती राज व्यवस्था ये शासन के कुल तीन भागों में विभाजित है। किसमें? तीन भागों में। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, तीन। ठीक है, अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पंचायती राज संस्था नहीं है? ये तो अच्छा क्वेश्चन है। तो बताइए फ्रेंड्स कि कौन सी ऐसी संस्था है जो कि पंचायती राज संस्था नहीं है? ठीक है, आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताइए। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि ग्राम सहकारी सोसाइटी, ठीक है, ये जो है ये पंचायती राज संस्था नहीं है। बाकी जो ग्राम सभा, ग्राम पंचायत तथा न्याय पंचायत हैं, ये तीनों जो है पंचायती राज व्यवस्था है। लेकिन जो ऑप्शन नंबर सी है आपका ग्राम सहकारी सोसाइटी, ये जो है पंचायती राज संस्था का हिस्सा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने दिया था? अभी हमने डिस्कस किया कि उसमें सॉरी पंचायती राज तंत्र में क्या-क्या शामिल होता है। ठीक है, ग्राम पंचायत, ब्लॉक और जिला परिषद शामिल होता है। लेकिन ये जो त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव है ये किसने दिया था, किस समिति ने दिया था? तो ये आपके ऑप्शन हैं और बताइए। तो फ्रेंड्स ये दिया था बलवंत राय मेहता समिति, काफ़ी इंपॉर्टेंट समिति है, याद रखिएगा। ठीक है, भारत में त्रिस्तरीय त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने दिया था? बलवंत राय मेहता समिति ने। और जो कि मैंने बताया ये समिति इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में कवर कर लेते हैं। ये जो बलवंत राय मेहता समिति है इसका गठन कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957 में, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन पंचायती राज से संबंधित नहीं है? तो कौन सा ऐसा है जो कि पंचायती राज से संबंधित नहीं है? तो ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये कौन सी पंचायती सॉरी पंचायती राज से संबंधित है? ठीक है, सॉरी कौन संबंधित है? तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि बलवंत राय मेहता समिति, तो ये जो है पंचायती राज से संबंधित है। कौन? बलवंत राय मेहता समिति। Option number C is the right answer. Please friends आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए, बोर मत होइए। ठीक है, आधी वीडियो हमने कवर कर ली है, बस कुछ ही क्वेश्चन बचे हुए हैं, आधे क्वेश्चन इतने ही और होंगे। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए प्लीज़ फ्रेंड्स। तो आपका अगला क्वेश्चन है कि पंचायती राज, ठीक है, पंचायती समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए जवाबदेह होती है? तो फ्रेंड जो पंचायती समिति होती है किसके प्रति अपने कार्यों के लिए जवाबदेह होती है? तो ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि अब आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो फ्रेंड देखिए, जो पंचायती समिति होती है ये जो है जिला परिषदें जितनी होती हैं, ठीक है, जिला परिषदें, इनके प्रति जवाबदेह होती है। किसके? जिला परिषद, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि वर्ष 1977 में, ध्यान से देखिएगा कि वर्ष 1977 में किसकी अध्यक्षता के अंतर्गत पंचायती राज जांच करने के लिए एक सरकारी समिति की नियुक्ति की गई थी? तो किसकी अध्यक्षता थी वर्ष 1977 में जिससे पंचायती राज की जांच करने के लिए एक सरकारी समिति की नियुक्ति की गई थी? ये आपके ऑप्शन हैं, बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे अशोक मेहता जी, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा। वर्ष 1977 में अशोक मेहता की अध्यक्षता में पंचायती राज की जांच करने के लिए एक सरकारी समिति की नियुक्ति की गई थी, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। और इसने अपनी प्रथम रिपोर्ट कब दी थी? तो वर्ष 1978 में इसने दे दी थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि किस समिति या आयोग ने केंद्र और राज्य संबंधी राज्य संबंध की जांच की? अभी क्वेश्चन डिस्कस किया गया है, बस घुमा के पूछ दिया गया है और बताइए। तो फ्रेंड्स ये थी सरकारिया आयोग, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। चलिए थोड़ा इसके बारे में डिटेल में कवर करते हैं। जो सरकारिया आयोग है इसका गठन किया गया था वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में, ठीक है। और इसी ने जो है केंद्र और राज्य के संबंधों की जांच की थी, ठीक है, सुझाव देने के लिए। कभी-कभी ऐसे भी इस क्वेश्चन को पूछ लेता है कि सरकारिया आयोग क्या है या इसकी स्थापना कब की गई या इसका गठन किसके लिए किया गया था, ठीक है। तो ये किसके लिए किया गया था? केंद्र और राज्य संबंध की जांच करने के लिए। इसमें क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है केंद्र और राज्य संबंध की जांच करने के लिए किस आयोग को नियुक्त किया गया था? सरकारी आयोग। कब? वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में नियुक्त की गई? तो फ्रेंड देखिए इन दो में से ही आपका एक राइट आंसर है और बताइए कि इधर भी कुछ ऑप्शंस हैं, देख सकते हैं। इन दोनों को हम स्किप करते हैं और बताइए कि इसमें से कौन सा आपका राइट आंसर होगा कि पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी। तो फ्रेंड देखिए जो पंचायती राज प्रणाली है इसको जो है 2 अक्टूबर वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है, 1959 में लागू किया गया था। और सबसे पहले कहाँ लागू किया गया था? तो आंध्र प्रदेश और राजस्थान में, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में। ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज अपनाया था? ठीक है, देखिए सबसे पहले लागू कहाँ की गई थी? आंध्र प्रदेश और राजस्थान में। ठीक है, ऑप्शन दोनों है, लेकिन सबसे पहले अपनाया किसने था बताइए। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि राजस्थान, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। सबसे पहले पंचायती राज किसने अपनाया था? राजस्थान में। ठीक है, फिर आंध्र प्रदेश में। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। कब? वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में। ठीक है, संशोधन अधिनियम कौन सा था? तिहत्तरवां, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि राजस्थान पहला राज्य है जिसने, तो राजस्थान कौन सा पहला राज्य है जिसने कि क्या आरंभ किया? ये ऑप्शन हैं आपके और बताइए। तो फ्रेंड देखिए राजस्थान पहला ऐसा राज्य है जिसने कि स्थानीय स्वशासन प्रारंभ किया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी ऐसे पूछ दे कि स्थानीय स्वशासन सबसे पहले किसने प्रारंभ किया था, तो राजस्थान ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर ई आपका इसमें सही होगा। फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है आपके सामने और ध्यान से देखिएगा। प्रश्न है कि लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण का आशय है, तो लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण का क्या आशय है? संघीय सरकार, संसदीय सरकार, लोकतंत्रीय सरकार या स्थानीय सरकार? तो फ्रेंड देखिए जो लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण का आशय है ये है स्थानीय सरकार। ठीक है, इसका जो क्या आशय होता है? स्थानीय मामले, जो जो स्थानीय मामले होते हैं इसमें ये काम करती है। कौन? लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण। ठीक है, इसका क्या आशय है? स्थानीय सरकार। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि पंचायती राज किस सिद्धांत पर आधारित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि पंचायती राज किस जो है सिद्धांत पर आधारित है। तो फ्रेंड देखिए जो पंचायती राज है ये जो है सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है। किस पे? सत्ता के विकेंद्रीकरण पर। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि भारत में आधिकारिक सॉरी आधारिक भारत में आधारिक लोकतंत्र निम्न में से कौन सुनिश्चित करता है? तो भारत में आधारिक लोकतंत्र कौन सुनिश्चित करता है? तो फ्रेंड्स ये करता है पंचायती राज। ठीक है, भारत में आधारिक लोकतंत्र पंचायती राज सुनिश्चित करता है। ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि नगर निगम का अध्यक्ष कौन होता है? तो फ्रेंड्स बताइए कि नगर निगम का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री, सरपंच, राज्यपाल या महापौर? तो फ्रेंड देखिए जो नगर निगम का अध्यक्ष होता है ये होता है महापौर, ठीक है। अब महापौर को हम क्या बोलते हैं इसके अलावा, तो इसको जो है नगर प्रमुख भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नगर प्रमुख। जैसे ब्लॉक प्रमुख होते हैं वैसे नगर प्रमुख भी होते हैं, ठीक है। तो इसको जो है नगर प्रमुख भी बोलते हैं। किसको? नगर निगम के अध्यक्ष को महापौर और नगर प्रमुख। और PDF में आपको मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करके जाएं। तो, तो सभी लोग आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करके ही जाएं। शाम चार बजे कंप्यूटर क्लास जरूर ज्वाइन कीजिए और, और आठ बजे SSC की। इसमें आज हम प्रमुख फुल फॉर्म डिस्कस करेंगे जो कि NTPC में भी काफ़ी हेल्पफुल होंगे, ठीक है, फुल फॉर्म्स। तो वो क्लास भी आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिए आठ बजे। तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं शिवम कुमार मिलता हूँ आपसे आठ बजे SSC की क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रख, सॉरी चार बजे कंप्यूटर क्लास में, फिर आठ बजे SSC क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care friends.